कलर्स टीवी का सबसे फेमस रियलिटी शो Bigg Boss 14 एक बार फिर से दर्शकों के बीच आने को तैयार है। शो के कई प्रोमो रिलीज किए जा चुके हैं, जिसमें पुराने सीजन के कंटेस्टेंट नजर आ रहे हैं। इसी के साथ बिग बॉस 14 के लिए कई कंटेस्टेंट के नामों की अटकलें भी लगाई जा रही है। बिग बॉस में जाने के लिए जिन स्टार्स के नाम सामने आ रहे हैं, उनमें से एक नाम उतरन एक्ट्रेस टीना दत्ता का भी है। टीना के नाम पर कई दिनों से चर्चा चल रही थी, लेकिन इन खबरों से परेशान होकर टीना ने खुद अपने बिग बॉस 14 में जाने की बात को लेकर खबरों से पर्दा उठा दिया है। टीना ने बिग बॉस के प्रति अपना प्यार जाहिर करते हुए उन्हें एक लव लेटर लिखा है, जिसमें टीना लिखती है, प्रिय बिग बॉस, आपको पता है ना कि आपसे कितना प्यार किया जाता है। अब मैं वो कह रही हूँ जो मैंने कभी नहीं कहा। हे भगवान, जब से आपके और मेरे बीच इस ख्याली रिश्ते की अफवाह उड़ी है, तब से मेरा फ़ोन लगातार बज रहा है। मुझे उस लड़की जैसा महसूस हो रहा है जो अभी-अभी एंगेज्ड हुई हो। मुझे मीडिया से कॉल आ रहे हैं, हमारे बारे में हेडलाइंस चल रही है और बहुत उत्सुकता है। मैं सोच रही हूँ ये खिचड़ी पकी कैसे। मेरे प्रिय बिग बॉस, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, लेकिन एक ऑडियंस की तरह, ना कि कंटेस्टेंट की तरह। प्यार, टीना दत्ता। टीना के इस पोस्ट के बाद अब ये बात तो कंफर्म हो गई है कि वो बिग बॉस 14 का हिस्सा नहीं बन रही है, लेकिन बिग बॉस के ऑफर को ठुकराने का यह अंदाज उनके फैंस को काफ़ी पसंद आ रहा है। आपको बता दें, कोलकाता की रहने वाली टीना दत्ता ने अपने करियर की शुरुआत बांग्ला शो से की थी। इसके बाद उन्होंने एकता कपूर के शो कोई आने को है सीरियल से हिंदी टीवी इंडस्ट्री में कदम रखा, लेकिन टीना को असली पहचान लोकप्रिय शो उतरन के द्वारा मिली थी। इस शो में उनके साथ रश्मि देसाई भी नजर आई थी। टीना ने खतरों के खिलाड़ी सहित कई सारे रियलिटी शो में पार्टिसिपेट किया। इसके बाद टीना दत्ता एकता कपूर के शो डायन में भी काम कर चुकी है। और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.